Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NEET 24 के application form स्टार्ट हो चुके हैं और इस बार इसकी वेबसाइट भी चेंज हुई है और registration प्रोसेस में भी थोड़ा सा चेंज हुआ है। इसकी वेबसाइट है NEET dot N T A online dot in है और registration प्रोसेस के बारे में मैं आपको Step by step process बताऊँगा कि कौन से कॉलम में आपको क्या फिल करना है ताकि आपके पास किसी प्रकार की कोई मिस्टेक ना हो सके। तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं, एक बार इसका शेड्यूल देख लेते हैं, फिर आपको मैं Step by step बताऊँगा कि फॉर्म कैसे फिल करना है। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेते हैं। तो नाइन्थ मार्च 24 इसकी लास्ट डेट है application form फिल करने की, शाम पांच बजे तक। पेमेंट कर सकते हैं आप नाइन्थ मार्च 24 को रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक। उसके बाद में जो fees रखी गई है जनरल और एनआरआई कैटेगरी के लिए वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपीज है, ईडब्ल्यूएस ओबीसी के लिए वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज है, एससी एसटी पीडब्ल्यूडी और थर्ड जेंडर के लिए वन थाउजेंड रुपीज रखी गई है। एग्जाम डेट आपको जैसा कि पता है फिफ्थ ऑफ मई 24 को रखी गई है। 200 मिनट्स का पेपर होगा और दो बजे से लेके पांच बज के बीस मिनट तक दोपहर तक ये पेपर रहेगा। फोर्टीन्थ जून 24 को रिजल्ट आ जाएगा। ये इसका शेड्यूल है। अब मैं आपको बताता हूं कि इसका registration कैसे करना है। तो इसका registration आपको तीन स्टेप्स में करना है। सबसे पहले apply फॉर ऑनलाइन registration का स्टेप कंप्लीट करना है, फिल ऑनलाइन application form करना है और सबमिट डॉक्यूमेंट्स करना है। उसके बाद में fees पेड करके सबमिट कर देना है, तो आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। अब सबसे पहले हम इसमें स्टेप ये क्लियर करेंगे apply फॉर ऑनलाइन registration का। तो आप इस प्रकार से देख रहे हैं, लेफ्ट साइड में न्यू कैंडिडेट रजिस्टर हेयर लिखा हुआ है और राइट साइड में only registered candidate login here लिखा है। तो अभी तक हमने registration नहीं किया है, इसलिए हम न्यू कैंडिडेट रजिस्टर हेयर पर क्लिक करेंगे। registration करने के बाद जैसे ही हमारे पास एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड आ जाएँगे, फिर हम यहाँ लॉगिन करेंगे। तो सबसे पहले हम न्यू कैंडिडेट रजिस्टर हेयर पर क्लिक करेंगे यहाँ पर। तो जैसे ही क्लिक करेंगे हमारे को यहाँ पर डाउनलोड इंफॉर्मेशन बुलेटिन का टैब दिखाई देगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। हम इसको एक बार पढ़ लेंगे। वैसे मैं साथ साथ आपको इसको बताता जाता हूं, इसलिए आपको यहाँ पता चल जाएगा कि कौन से कॉलम में क्या फिल करना है। मैं साथ साथ बताता जाऊंगा। यहाँ पर यहाँ पर fees दे रखी है जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है, और इसमें apply ऑनलाइन के लिए स्टेप्स वगैरह दे रखे हैं, पासवर्ड आपको कैसे क्रिएट करना है, पासवर्ड चेंज कैसे करना है, उसके बारे में ये सारा सब कुछ समझाया गया है। साथ साथ मैं भी आपको इसके बारे में बता दूंगा, क्योंकि ये इंफॉर्मेशन बुलेटिन मैंने पूरा रीड कर लिया है। अब इसमें I have download information bulletin के चेक बॉक्स पर यहां हम चेक करेंगे, क्लिक here to proceed पर यहां क्लिक करेंगे। तो जैसे ही क्लिक करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहां स्टेप है login and identification for online submission of application form. यहां लॉगिन करने के लिए हमें कौन सा ऑप्शन रखना है और हमें आईडी क्या रखनी है उसका यहां पर हमें डिटेल्स देना है। तो यहां पर ये छह सात डिटेल्स हैं, ये डिटेल्स हमको यहां पर देनी है। सबसे पहले I have Aadhaar card and wish to create my login using Aadhaar number. आपके पास अगर आधार कार्ड है तो वो भी आप लॉगिन के लिए यूज कर सकते हैं और आइडेंटिटी के लिए यूज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रहे कि आपके आधार कार्ड में आपका नाम, फादर नेम और डेट ऑफ बर्थ आपकी टेंथ के मार्कशीट के अकॉर्डिंग है। अगर ये ऐसा सही है तो आप फर्स्ट वाला ऑप्शन यहाँ अवेल कर सकते हैं। तो यहाँ फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ नीचे आपको आधार नंबर देने हैं और फिर जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना है। तो जो आधार में आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी आएगा, यहाँ आपको ओटीपी ड्रॉप करना है और सबमिट पर आगे क्लिक करना है। तो ये तो हो गया उस कंडीशन में जब आपके पास में आधार कार्ड है और उस आधार कार्ड की डिटेल आपकी टेंथ के मार्कशीट के अकॉर्डिंग है। अगर उसमें कुछ मिसमैच है तो आप दूसरे नंबर का ऑप्शन यूज कर सकते हैं। इसमें I have a DigiLocker account, अगर आपके पास में डिजी लॉकर अकाउंट है तो आप इसको यूज कर सकते हैं लॉगिन के लिए। डिजी लॉकर का मतलब जहां पर स्टूडेंट के डॉक्यूमेंट्स वगैरह होते हैं ऑनलाइन, हम वहां से डॉक्यूमेंट्स रिसिप्ट कर सकते हैं या फिर हम ऑनलाइन डॉक्यूमेंट स्टोर कर सकते हैं। तो ये government का ही डिजी लॉकर है जहां पर डॉक्यूमेंट स्टोर कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट्स डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास में ये अकाउंट है डिजी लॉकर तो ठीक है, नहीं तो इसकी वेबसाइट पर जाकर के आप अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। अगर वेबसाइट पर नहीं जाना, आप यहां से भी इसको अकाउंट को क्रिएट कर सकते हैं। I do not have a DigiLocker account, इस पर क्लिक करने के बाद में जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, क्रिएट डिजी लॉकर अकाउंट पर आप क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आएगा क्रिएट करने के लिए। इसके सारे स्टेप्स फिल करने के बाद आपको यहाँ पर एक सिक्योरिटी पिन डालना है और आप मोबाइल नंबर से क्रिएट कर रहे हैं तो मोबाइल नंबर और आपके पास सिक्योरिटी पिन होने के बाद में आप फिर से इस टेप पर वापस जाएंगे और इसमें आपको I have digital sorry I have DigiLocker account पर क्लिक करना है और फिर login and identify through DigiLocker पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करोगे, आप मोबाइल नंबर और सिक्योरिटी पिन डाल के एक बार साइन इन करेंगे तो इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आपको टिक कर देना है जो आप शेयर करना चाहते हैं एनटीए के साथ में और अलाउ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप अलाउ पर क्लिक करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, आप लॉगिन हो जाएंगे डिजी लॉकर डिटेल्स के साथ में। अगर आप डिजी लॉकर के साथ में नहीं करना चाहते हैं, आ, आपके पास अगर एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट्स का आईडी है, ये होता है स्टूडेंट का बैंक क्रेडिट होता है और ये डिजी लॉकर से ही ओपन होता है, इसको भी आप क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपके पास ये है तो इससे भी आप लॉगिन कर सकते हैं, नहीं तो I don't have academic bank of credits ID पर क्लिक करके आप इसको क्रिएट कर सकते हैं। क्रिएट करने के बाद इसको लॉगिन करेंगे और लॉगिन करने के बाद में सबमिट करके उसी स्टेप पर आ जाएंगे।
अगर आप इन दोनों से भी लॉगिन नहीं करना चाहते, आधार से भी नहीं करना चाहते, तो इसमें एक पासपोर्ट का ऑप्शन और है। इंडियन पासपोर्ट अगर आपके पास है तो आप इंडियन पासपोर्ट से भी आप यहाँ पासपोर्ट नंबर डाल के क्लिक टू प्रोसीड पर क्लिक करके आगे फॉर्म को कंप्लीट कर सकते हैं। अगर आपके पास पैन कार्ड है तो इस स्टेप पर क्लिक करके पैन कार्ड नंबर डाल करके आप आगे प्रोसीड कर सकते हैं क्लिक फॉर प्रोसीड पर। इसके बाद अगर आपके पास में नॉन इंडियन पासपोर्ट है तो उससे भी आप क्लिक करके प्रोसीड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर डिटेल देता हूँ, मेरे पैन कार्ड की डिटेल देके क्लिक टू प्रोसीड पर क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पैन कार्ड नंबर लिखे आएँगे और आगे आपके registration की स्टेट में पर्सनल डिटेल यहाँ आ जाएगी। अब आपको यहाँ पर कैंडिडेट्स नेम लिखना है, आपका नाम लिखना है यहाँ टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग, फादर नेम लिखना है वो भी टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग, मदर नेम लिखना है टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग और डेट ऑफ बर्थ भी टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग लिखना है। जेंडर लिखना है, यहाँ पर जेंडर में आपके तीन ऑप्शन आएँगे, यहाँ ऑप्शन सेलेक्ट कर लें, इस पर क्लिक करके तीन ऑप्शन आएँगे, मेल, फीमेल और थर्ड जेंडर। तो आप जिसके लिए भी एप्लीकेबल हैं उस पर आप क्लिक कर दीजिए। इसके बाद में नेशनलिटी आएगा, उसमें इंडियन, ओसीआई, फॉरेनर और इस प्रकार से ऑप्शन आएँगे, तो आप इंडियन पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप दूसरे कंट्री से हैं तो आप अपने जो भी आपके लिए एप्लीकेबल है उस पर आप सेलेक्ट कर दें। इसमें आइडेंटिफिकेशन के टाइप यहाँ पर आएँगे। इसमें जो टाइप है सबसे पहले है कि आप कोई भी इस पर ड्रॉप डाउन करेंगे तो इसमें टाइप लिखे आएँगे। इसमें कोई भी आप government आईडी जिसपे फोटो लगा हुआ हो वो यूज कर सकते हैं, बैंक पासपोर्ट पासबुक जिसपे फोटो लगा हुआ है। इसके बाद में क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड जो बोर्ड द्वारा इश्यू किया गया है। इसके बाद में इलेक्शन कार्ड हो सकता है, पैन कार्ड हो सकता है, पासपोर्ट हो सकता है और राशन कार्ड जिसपे फोटो लगी हुई हो। तो ये आप इस ड्रॉप डाउन पर क्लिक करके जो भी आपके पास आईडी है वो आईडी यहाँ सेलेक्ट कर लें और यहाँ पर आईडी का नंबर लिख दें यहाँ पर। इसके बाद आपको नीचे यहाँ एड्रेस लिखना है, पहले प्रेजेंट एड्रेस लिखना है। प्रेजेंट एड्रेस में आपको यहाँ पर एड्रेस में यहाँ लोकलिटी वगैरह और इसके बाद में country, pin code number, mobile number ये सारे देने हैं। ध्यान रहे कि एड्रेस प्रूफ के लिए आपको एक प्रूफ भी सबमिट करना होगा, तो उसी का आप एड्रेस दें तो बेटर रहेगा। ये प्रेजेंट एड्रेस है और इसमें प्रेजेंट एड्रेस देने के बाद आपको मोबाइल नंबर देना है और ईमेल आईडी देना है और अगर आपके पास अल्टरनेट कोई ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर है तो आप यहाँ दे सकते हैं इसमें। इसके बाद में आगे नीचे आपको परमानेंट एड्रेस फिल करना है। अगर आपका सेम है प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस तो इस पर यहाँ पर आपको चेक करना है, सेम एज प्रेजेंट एड्रेस पर चेक बॉक्स पर चेक कर देना है। चेक करने के बाद में आपको यहाँ सिक्योरिटी पिन फिल करना है और यहाँ पर एक पासवर्ड चूज करना है। पासवर्ड चूज के लिए आपको एक कैपिटल लेटर देना है, एक स्मॉल लेटर देना है, एक स्पेशल करेक्टर देना है। जैसे कि मेरा नाम Harsahay Chopra है तो मैं ऐसा यूज़ कर सकता हूँ, chopra मेरा सब टाइटल यूज़ कर सकता हूँ, उसमें सी कैपिटल कर सकता हूँ, बाकी स्मॉल कर सकता हूँ, यूज़ कर सकता हूँ एट the rate और फिर 2024 इस प्रकार से पासवर्ड क्रिएट कर सकता हूँ, जिसमें एक ब्लॉक लेटर, एक कैपिटल लेटर, एक स्मॉल लेटर और स्पेशल साइन और ये अपना न्यूमेरिक वैल्यू आ जाती है उसमें। इस प्रकार से ये पासवर्ड आपको कंफर्म पासवर्ड क्लिक करना है, फिर सिक्योरिटी क्वेश्चन में आपका स्कूल का नाम या फिर आपका नेबर्स नेम वगैरह ये आप इसमें डाल के आंसर इसका यहाँ डाल सकते हैं। इसके बाद सिक्योरिटी पिन में सिक्योरिटी पिन डाल करके सबमिट पर आप क्लिक करेंगे। तो जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे, जो आपने इंफॉर्मेशन दी है वो यहाँ शो होगी। कैंडिडेट नेम, फादर नेम, पहचान टाइप, जेंडर, जन्म तिथि, इसके बाद में फादर नेम, आईडी नंबर, इसके बाद जो आपने प्रेजेंट एड्रेस दिया है, परमानेंट एड्रेस दिया है, ये सारी डिटेल्स यहाँ आ जाती हैं। ये आप एक बार पूरा चेक कर लेना है अच्छी तरह। अगर इनमें कोई मिस्टेक है तो एडिट registration फॉर्म पर क्लिक करना है यहाँ पर, और इन सबको चेक करना है कि ये ये मैंने सारे चेक कर लिए, इन पे टिक का निशान लगा देना है। और इसके बाद I agree पर क्लिक करके सब कुछ सही है तो सबमिट एंड ओटीपी पर क्लिक करना है। अगर इसमें कोई मिस्टेक है तो एडिट पर क्लिक करना है और फिर सेम प्रोसीजर करके सबमिट एंड सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। तो आपसे पूछा जाएगा कि इसको सब ओटीपी भेजें क्या, तो यस पर क्लिक करना है। आपके मोबाइल पर ओटीपी चला जाएगा यहाँ पर ईमेल पर, और ईमेल से आपको ओटीपी यहाँ ड्रॉप करना है, सिक्योरिटी पिन ड्रॉप करना है, वेरीफाई पर क्लिक करना है। तो वेरीफाई जैसे ही हो जाएगा, लिखाएगा कि आपका अकाउंट वेरीफाइड हो चुका है। ईमेल एड्रेस पर, आपके ईमेल एड्रेस पर एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड सेंड कर दिया गया है। तो आपका एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड आप इनबॉक्स से देख सकते हैं मेल में। अगर वहाँ नहीं है तो जंक फोल्डर में भी या स्पैम फोल्डर में भी आपको ये एप्लीकेशन नंबर, ये पासवर्ड मिल जाएगा। ओके पर क्लिक करेंगे तो जैसे ही ओके पर क्लिक करेंगे आप फिर से इस पेज पर वापस आ जाएँगे लॉगिन पेज पर। तो आपका जो न्यू कैंडिडेट registration का स्टेप था वो कंप्लीट हो चुका है। अभी आप यहाँ से लॉगिन करेंगे। तो लॉगिन करने के लिए आप जैसे ही इस पे ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे तो एप्लीकेशन नंबर से भी लॉगिन कर सकते हैं। एप्लीकेशन नंबर आपके ईमेल पर आ चुका है और पासवर्ड आपने क्रिएट किया है, वो पासवर्ड डालना है तो यहाँ एप्लीकेशन नंबर डालेंगे। पासवर्ड जो आपने अभी क्रिएट किया था वो पासवर्ड डालेंगे और ये सिक्योरिटी पिन डालने के बाद में लॉगिन करेंगे। यहाँ पर लॉगिन के लिए और भी ऑप्शन है, जैसे लॉगिन अगर आपने वहाँ जो ऑप्शन दिया था मैंने आपको बताया था कि आप डिजी लॉकर से भी लॉगिन हो सकते हैं, आधार कार्ड से भी लॉगिन हो सकते हैं। तो यहाँ पर एक ऑप्शन ये है कि आप इनसे भी लॉगिन कर सकते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा एप्लीकेशन नंबर से ही लॉगिन करेंगे तो सबसे बेस्ट रहेगा। यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही लॉगिन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपका नाम लिखा आएगा, एप्लीकेशन नंबर लिखा आएगा और यहाँ आपके स्टेप्स लिखे आएँगे। registration का स्टेप कंप्लीट हो गया है, इस पर इसका टिक का निशान आ रहा है। अभी आपके पास में दो स्टेप्स बाकी और हैं, एक application form का स्टेप फिल करना है और fees पेमेंट का आपको फिल करना है। तो सबसे पहले application form का स्टेप्स फिल करेंगे, कंप्लीट application form पर यहाँ क्लिक करेंगे और उसके बाद application form क्लिक कंप्लीट करने के बाद में fees पेमेंट यहाँ पर करेंगे। तो ये स्टेप्स था registration का। इस वीडियो में मैं आपको registration का स्टेप ही बता रहा हूं, application form का स्टेप और fees पेमेंट का स्टेप नेक्स्ट के वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि ये काफी लंबा हो जाएगा यहाँ पर। अब मैं आपको एक स्टेप्स और बता देता हूं जो मेन इंपॉर्टेंट है। वो मेन इंपॉर्टेंट ये है कि अगर आप अगर आप आधार नंबर यहां यूज कर रहे हैं और आइडेंटिटी के लिए आधार दे रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, और अगर आप आधार नहीं दे रहे हैं या आईडी के लिए बाकी सारे यूज कर रहे हैं तो आपको एग्जाम से पहले एग्जाम सेंटर पर वन आवर्स पहले पहुंचने की आवश्यकता है। ये इसमें नोटिफिकेशन दिया गया है। यानी कि अगर इनमें से आप आधार के अलावा जो भी ऑप्शन अवेल करेंगे, जैसे कि डिजी लॉकर का करेंगे, एबीसीडी का करेंगे, इंडियन पासपोर्ट का करेंगे, पैन कार्ड का करेंगे, तो आपको एग्जाम सेंटर पर वन आवर्स पहले जाना पड़ेगा चेकिंग के लिए। वहां ऑथेंटिकेशन के लिए आपको एक घंटे पहले जाना पड़ेगा। अगर आप आधार यूज कर रहे हैं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, आप समय पर भी जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पर। तो ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप्स था आपके लिए। तो मैंने registration का स्टेप कंप्लीट बता दिया है आपको, इसमें आपको मिस्टेक नहीं करनी है। जिस प्रकार से मैंने आपको बताया उसी प्रकार से आप registration का स्टेप कंप्लीट कर सकते हैं। नेक्स्ट के वीडियो में मैं आपको application form और डॉक्यूमेंट सबमिट के बारे में, बाकी डिटेल्स के बारे में बता देता हूं। तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो को लाइक व शेयर करें। मिलेंगे second वीडियो में, पार्ट second में। तब तक के लिए जय हिंद।